Israel और Hamas की इस जंग के दो इंपॉर्टेंट फैसेट है। एक फैसेट है soldier to soldier combat aerial strikes का, जिसमें Israel बहुत इफेक्टिवली जीत रहा है, और दूसरा फैसेट है इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का, प्रोपोगंडा का, जिसमें Hamas जीतता हुआ नजर आ रहा है। पिछले 20 से 25 दिनों में दुनिया भर की कंट्रीज Israel को इनडायरेक्टली बोल रही है कि भाई तुम्हारे ऊपर अटैक हुआ था, हम मानते हैं, लेकिन तुम पलट के ऑलरेडी गाजा पट्टी में बहुत लोगों को मार चुके हो, बंद करो। जब Israel के ऊपर बहुत प्रेशर पड़ा तो उन्होंने ट्रूस किया, सीज फायर किया। उस सीज फायर के समय पे Israel के अस्सी से ज्यादा हॉस्टेजेस को Hamas ने छोड़ा। Israel ने Hamas के दो सौ से ज्यादा पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ा। सबको लगा कि जंग बंद हो जाएगी, लेकिन जंग बंद हुई नहीं, Israel ने फिर से अटैक कर दिया। तो जब Israel ने फिर से अटैक किया, इमैनुअल Macron ने पूछा Israel से कि भाई तुम करना क्या चाहते हो? अगर तुम गाजा पट्टी के अंदर Hamas को एलिमिनेट करना चाहते हो तो तुम्हें कम से कम दस साल लगेंगे, तो कब तक लड़ाई करोगे? सीज फायर कर दो। अब इस समय पे Israel cease fire करने को तैयार नहीं है। इसकी एक बहुत सिंपल सी वजह है दोस्तों, अगर Israel के पॉलिटिशियन सीज फायर कर लेते हैं तो वो कमजोर नजर आएंगे और इफेक्टिवली इस पूरे वॉर में Hamas को विनर माना जाएगा, क्योंकि Israel भी जानता है कि सीज फायर के बाद Hamas अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को फिर से खड़ा कर लेगा, उनके पास फिर से फंडिंग आ जाएंगी, फिर से फाइटर्स आ जाएंगे, फिर से हथियार आ जाएंगे। तो इस पर्टिकुलर कंटिन्यूएशन में Israel ज्यादा से ज्यादा इलाके को गाजा पट्टी में कब्जाना चाहता है ताकि पूरी तरीके से वो Hamas के इंफ्रास्ट्रक्चर को तोड़ सके, लेकिन इस प्रोसेस में वो बहुत सारे सिविलियंस को मार भी रहा है।